Hello everyone, Welcome to Study Zone HSSC यानि हरियाना स्टाफ सेलेक्शिन कमिशन ने पटवारी और केराल पटवारी की बरती के बाद ग्राम सचीव की भी पोस्टे निकाली है और ये पोस्ट निकाली है आपकी ये फोर्म फिलकरने स्टाट होंगे 3 जुलाई 2019 से जिनके लिए exam date रहेगी 13 जुलाई 2018 इसमें advertisement नमबर ये आपका 9 2019 है ये आपकी 14 जुन को यानि आज पब्लिश हुई है और इसकी opening date for submission of online form ये आपकी 19 जुन से आपके online form फिलकरने स्टाट होंगे और closing date 3 जुलाई ये तीन जुलाई इसकी last date है और face deposit करने की last date है 6 जुलाई 2019 आपके पहले पटवारी के फिर कैनल पटवारी के form निकले थे अब ये ग्राम स्टीव की बड़ी बरती निकली है इसमें आपको अपने सभी documents upload करने जरूरी है जो भी आपके पास है और आप इस URL address पर इस URL address पर जाकर अपना form फिलकर सकते हैं 19 जुन से ये आपका 19 जुन से available होगा उससे पहले ये available नहीं होगा और 3 जुलाई तक ये available रहेगा इसका link आपको description मिल जाएगा आप वहाँ से direct जाके सीधा form फिलकर सकते हैं वहीं आपको जो है documents which has been uploaded shall not be entereded which has not been यानि जो document आपने upload नहीं किये वो बाद में नहीं माने जाएगे यानि आपके पास जितने भी documents है चाए experience certificate हो या जो आपकी higher education certificates है वो सभी आप जो है online form फिल करते वक्त जरूर बरें वही next बात करते हैं इसमें आपकी यापकी development and पंचायद department में post निकले है ग्राम सचीव की total post निकले है 697 post जिसमें journal की है 287 और journal में भी अगर divide करें non-ESM की 234 और ESM की 46 और ESP की 7 SE SE की 162 BCA की 107 BCB की 74 और economical weaker section की 67 post निकले हैं दसवी में आपके पास हिंदी या संस्कृत कोई भी एक subject होना चाहिए और age limit रहेगी 17 से 42 साल वही इसमें age limit में relaxation भी है upper age limit में जैसे SC category के लिए 5 साल का age relaxation है BCA BCB के लिए भी 5 साल का age relaxation है यानि वो 42 और 47 सी यर्स तक वो form फिल कर सकते हैं ऐसे ही PWD physically handicapped candidates के लिए 10 साल का age relaxation है और 15 साल का ये SC और BC के लिए जो physically handicapped है और वहीं fees की बात करें तो fees general candidates के लिए 100 रुपे लगेगी और female candidates के लिए 50 रुपे fees लगेगी वहीं SC, BC और economical wicker section के लिए अगर हरियाना state के है तो male के लिए 25 रुपे और female के लिए 13 रुपे fees लगेगी next बात करते हैं selection criteria की तो आपका return exam होगा 90 marks का और social economic criteria और experience के 10 marks मिलेंगे ये सभी में same है और आप जो आपके 90 marks का return exam होगा उसमें 75% weightage रहेगा journal awareness, reasoning, math, science, computer, English, Hindi और concerned और relevant subject यानि जो आपका subject और आपके question आ सकते हैं और वहीं आप हरियाना current affairs की वीडियो के लिए हरियाना जीके के लिए study zone को चैनल को subscribe जरू करें और notification bell का बटिन जोर दबाए और वहीं इसमें 25% weightage रहेगा हरियाना की history, हरियाना current affairs, हरियाना literature, geography, civics environment यानि हरियाना की जीके से related आपका 25% weightage रहेगा exam में और वहीं socio economic criteria की बात करें तो आपके 10 marks रहेंगे maximum आपको 10 marks मिल सकते हैं या तो आपके घर में कोई भी government job पर नहीं हो, father, mother, spouse यानि husband या wife, brother या son कोई भी अगर government job पर नहीं है तो उसको 5 marks मिलेंगे, या applicant एक widow उसको 5 marks मिलेंगे या पहला या दूसरा child जो form fill कर सकता है, उसका father 42 years होने से पहले उसकी death हो गई हो तो उसको 5 marks मिलेंगे, या किसी के father की death हो गई हो और उसके पहले और दूसरे बच्चे ने 15 साल की age attend ना कियो, यानि 15 साल की age में होने से पहले उसके father की death हो गई हो तो उसको भी 5 marks मिलेंगे, ऐसे ही कोई विमुक जाती, टिप्रावास जाती से बिलोंग करता है तो उसको भी 5 marks मिलेंगे, वहीं experience के maximum, experience के maximum 8 marks मिलेंगे यानि आपका maximum 16 साल का experience काउंट होगा एक साल के 0.5 marks यानि अद्धा marks एक साल का काउंट होगा यह आपको याद रखना है आपके 6 महीने का, 6 महीने का अद्धा marks आपका काउंट होगा और maximum आपका 8 marks काउंट होगे वन हाफ marks for each year यानि आपका एक साल का द्धा marks काउंट होगा और आपके maximum 8 marks हो सकते है 16 years के, यह आपको ध्यान रखना है और इन सभी को जोड़कर आपके maximum 10 marks हो सकते है वहीं examination schedule की बात करें तो यह आपका examination schedule सभी का लगबग सेम है 13 जुलाई 2019 से 18 अगस 2019 तक यानि इसके बीच में आपके चाई पटवारी के paper हो कैनल पटवारी के हो या आपके जोग ग्राम सची को या आपके लगबग सभी test जो है इसी dates के बीच में आपके जो है फेस्बुक पेजिज पर शेयर जरू करें थैंक यू